इनर रिंग रोड थर्ड फेज के लिए एक्वायर की गई ज़मीन को वापस करने के लिए किसानों का आज ग्यारहवें दिन धरना प्रदर्शन अनवरत आगरा की सदर तहसील में चल रहा है। किसान नेता श्याम सिंह चाहर लगातार आमरण अनशन पर हैं, ग्यारहवें दिन है, तबीयत उनकी लगातार डाउन हो रही है। समाजवादी पार्टी आज इसको लेकर उनको समर्थन देने पहुंची हुई है। आप बताइए, ग्यारहवां दिन है, आप बताया गया नींबू पानी के सहारे आप पूरे दिन सर्वाइव कर रहे हैं, तो कोई अधिकारी, कुछ लोग आए आपसे, कोई जनप्रतिनिधि आया हो या जिला प्रशासन की तरफ से कोई अधिकारी आपकी बात सुनने आया हो?
जिला प्रशासन की तरफ से एसडीएम भी आए हैं, एसीएम भी आए हैं, एडीएम सिटी महोदय भी आए हैं, वही प्रतिनिधि समाजवादी पार्टी के प्रतिनिधि भी आए हैं, लोकदल के भी आए हैं, परंतु जो पार्टियां हैं वो अपना फर्ज पूरा कर रही हैं, परंतु एडीए जो प्रशासन है वो कुंभकर्ण की नींद सोया हुआ है, क्योंकि उसने हमेशा किसानों के साथ में धोखाधड़ी, बेईमानी, घोटाले, यानी हर समय ये बेईमानी की आदत पड़ चुकी है एडीए को।
ये चार से पांच गांवों की ज़मीन का मामला है, तो आप चाहते क्या हैं, आपकी एग्जैक्ट डिमांड क्या है?
डिमांड हमारी ये है, हम देश के कानून के और देश के विकास में हमेशा साथ रहे। रोड बनाने के लिए इन्होंने ज़मीन ली, हमने सहयोग किया, यानी आप ज़मीन ले रहे हो उस रोड पे हम भी चलेंगे। जब रोड ही कैंसिल हो गया, इन्होंने मुआवजा भी नहीं हमें दिया। जब रोड कैंसिल हो गया दो हज़ार सत्रह में, उन्नीस को कागज़ हमारे हाथ पड़े, कैंसिल हो गया, जब इसे हम ज़मीन वापसी की मांग कर रहे हैं। ये तीसरी बार अनशन है, तो अब हमारा तो यही प्रण है कि भाई हमारी ज़मीन हमें वापस दे दो, तुमने हमें मुआवजा नहीं दिया। वो ये कहते साहब हम आपको जो दो हज़ार चौदह में उन्नीस सौ दो को दिया गया था वो प्रस्ताव पास करके हम उन्नीस सौ दो का दे देंगे और भी कुछ दे देंगे। और की मैंने ये कहा कि मैंने और दोगे कैसे है ये मुझे बता दो। ये आज तक अधिकारी कोई नहीं बता पाया और का शब्द क्या है।
और का शब्द क्या है ज़मीन अधिग्रहण को लेकर? तो आप समझ सकते हैं कि समाजवादी पार्टी की जो महानगर इकाई है, तमाम जो ने, स्थानीय नेता वो हमारे साथ मौजूद हैं। महानगर अध्यक्ष वाजिद निसार, आप बताइए, आप लोग आए हुए हैं, करीब पाँच गाँव का मामला है ज़मीन अधिग्रहण का ना, उस, अब ये ज़मीन वापसी के लिए ये आंदोलन चल रहा है, अनशन चल रहा है, तो आप लोग किस तरह से समर्थन दे रहे हैं?
देखिए, समाजवादियों का समर्थन हमेशा किसान भाइयों के साथ रहा है और आज भी है और आगे भी हर संघर्ष में रहेगा। हमारी यही मांग है, चार साहब जैसे कह रहे हैं कि जब आपका प्रोजेक्ट कैंसिल हो गया तो आप किसान भाइयों की ज़मीन क्यों नहीं लौटा रहे? आप कह रहे हैं कि मुआवजा दे दिया, चौबीस परसेंट अभी तक मुआवजा दिया गया है पिछले छः सात सालों में, तो ये कहीं ना कहीं प्रशासन की कमी है, सरकार की कमी है कि एक किसान भाई, तमाम हमारे किसान भाई आप देख रहे हैं कि तमाम ग्यारह दिन से धरने पे हैं, भूख हड़ताल पे हैं, इनकी कोई खबर लेने वाला नहीं है।
जहां उत्तर प्रदेश में आगरा जैसे शहर में टेम्परेचर छियालीस सैंतालीस परसेंट हो रहा है और ये उस भरी दोपहर में और ज़मीन पे पड़े हुए हैं, आप देख रहे हैं इनकी तबीयत दिन पर दिन गिर रही है। तो मेरी समाजवादी पार्टी की ओर से ये मांग है कि शासन और प्रशासन इनकी जायज़ मांग है उसको माने।
जायज़ मांग का संज्ञान ले। तो कुल मिलाकर आप समझ सकते हैं कि बड़ी संख्या में किसान इस समय यहाँ मौजूद हैं। समाजवादी पार्टी के तमाम जो नेता हैं, जो पदाधिकारी हैं, वो भी इस धरने में समर्थन देने आए हुए हैं। तो कुल मिलाकर आप देख सकते हैं कि तमाम जो लीडरान हैं यहाँ मौजूद हैं। करीब पाँच गाँवों का ये मामला है जिसमें ज़मीन अधिग्रहित हुई थी साल 2012 तक, और उसके बाद जो प्रोजेक्ट था वो पूरी तरह से ठंडे बस्ते में चला गया। अब किसानों की मांग है कि उनकी जो ज़मीन है उसको दोबारा वापस कर दिया जाए और इस इसी क्रम में पिछले कई दिनों से श्याम सिंह चाहर और उनके साथ तमाम जो किसान नेता हैं वो अनशन पर बैठे हुए हैं, लेकिन उनकी जो मांग है उसकी कोई सुनवाई नहीं हो रही है। और ऐसे में उन्होंने भी ठान लिया है कि, कि वो अपने प्राण त्याग देंगे, लेकिन इस मामले में आ, सरकार संज्ञान ले, मुद्दे की जो समस्या है उसका हल निकाला जाए। और आज समाजवादी पार्टी किसानों के हित में यहाँ समर्थन देने तहसील सदर पहुंची हुई है।
2016 में जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी, मैं स्वयं जिला अध्यक्ष था। श्याम सिंह हम जो है खुद एडीए में इसका विरोध किया। श्याम सिंह चाचा जी ने हमने खुद इसका विरोध किया और कमिश्नर साहब के सामने कहा इस बात को। हमने अलाइनमेंट इसका चेंज करवाया, माननीय मुख्यमंत्री जी को प्रस्ताव दिया। उनको प्रस्ताव देने के बाद हम उनको अलाइनमेंट को चेंज किया पूरा, और चेंज करके ना ये प्रस्ताव जो है पूरे रिंग सर्विस रोड से लगा के नहीं और जो है दक्षिण बाईपास से जोड़ा गया। हम बाकायदा उसके जो है लगातार उसको हम पूरे जो है संघर्ष में लगे हुए हैं और श्यामवीर सिंह चाहर तीसरा बार जो है जो है भूख हड़ताल पर बैठे हुए हैं।
अब आप इस आ, ये उस मुद्दे को लेकर अब आगे कहाँ जाएंगे?
हम ये चाहते हैं कि एडीए की बैठक में जो है इसको रखा जाए प्रस्ताव को, और उसके बाद में प्रस्ताव को जो है शासन को भेजा जाए।
यानी जमीन वापस करने का प्रस्ताव
बिल्कुल वापस वापस। और इसमें तमाम एक्स सर्विसमैन है जिनकी जमीन गई है और किसानों की गई है। शहर की जमीन नहीं है, देहात की जमीन है और किसानों की जमीन है।
समाजवादी पार्टी ने हमेशा किसान लड़ाई लड़ी है और लड़ती रहेगी और लड़ रही है। जहाँ तक सवाल श्याम सिंह चाहर जी के नेतृत्व में आज बारहवां दिन है, यहाँ किसान मुख्तार बैठा हुआ है, किसान अपनी ज़मीन को वापस ले रहा है। जब जो प्रोग्राम बनाया वो कैंसिल हो गया तो सरकार को, शासन प्रशासन को ज़मीन वापस करनी चाहिए और निश्चित रूप से इस बात को ये लोग नहीं लेंगे तो समाज पार्टी बहुत बड़ा अनशन करेगी और निश्चित रूप से माननीय राष्ट्रपति का निर्देश मिलेगा, उसका पालन करके किसान साथ रहेंगे। आज भी हम लोग किसानों साथ में कल भी थे और कल भी रहेंगे, क्योंकि किसान की कोई जाति नहीं होती, किसान इस देश का अन्नदाता होता है। जिस प्रकार से मतदाता अन्नदाता, उसी प्रकार से अन्नदाता की इस देश में बहुत बड़ी वैल्यू है।
तो क्या आप इसको लेकर क्या एडीए के वीसी से मिलेंगे।
एडीए के बीसी से मिलेंगे। अभी इनको टाइम दिया है, अल्टीमेट मिल गया है, इन्होंने अड़तालीस घंटे का टाइम अल्टीमेट दिया है भाई श्याम सिंह चाहर ने। अगर बीसी नहीं मिलते हैं तो हम लोग बीसी से डीएम साहब से टाइम लेकर के इनकी बात को रखेंगे और किसान की लड़ाई समाज पार्टी लड़ेगी।
ये कई पांच गांव के कितने कितने जमीन होगी ये?
इन्होंने मात्र अब तक जो बताया है, जैसा श्याम सिंह चाहर जी ने बताया है कि इनका जो मुआवजा मिलता है उसका केवल 24 परसेंट, केवल चौबीस परसेंट मुआवजा दिया है। जब ये ज़मीन 2013 में यानी आठ साल के बाद, आठ साल के कार्यकाल में मात्र किसानों को 24 परसेंट मुआवजा दिया है। न इनको पैसा मिला और न इनकी ज़मीन मिली। अब ये चाहते हैं, पैसा नहीं चाहते, ये अपनी ज़मीन को वापस चाहते हैं, क्योंकि जो ज़मीन किसान की अधिग्रहण की गई थी, जिस प्रोजेक्ट के लिए की गई, वो प्रोजेक्ट कैंसिल हो गया, तो किसान की ज़मीन को एडीओ को वापस करना चाहिए। समाज पार्टी किसानों के साथ है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।